चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं hamish harding के जीवन कहानी के बारे में, जो कि titan submarine में मरने वालों में से एक है। तो चलिए hamish harding के परिचय आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो चलिए वीडियो के ओर। hamish harding एक ब्रिटिश व्यवसायी जो अपने उत्कट अन्वेषणों के लिए लोकप्रिय हैं, कि हाल ही में 58 वर्ष की आयु में मृत्यु हो जाने की सूचना मिली है। हामिश संयुक्त अरब अमीरात में स्थित था और अपने विमानन व्यवसाय के बाहर वह एक उत्साही खोजकर्ता, पायलट, साहसी और अंतरिक्ष पर्यटक के रूप में जाना जाता था। वह एक्शन ग्रुप के संस्थापक थे और वह एक्शन एविएशन के अध्यक्ष भी थे। एक्शन एविएशन एक अंतर्राष्ट्रीय कंपनी है जो अंतर्राष्ट्रीय विमान ब्रोकरेज का काम करती है और इसका मुख्यालय दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है। Hamish Harding net worth 2023। Harding अमेरिकी आधारित अंतर्राष्ट्रीय बहुविषयक पेशेवर सोसाइटी the explorers club के भी सदस्य थे। इस क्लब का गठन 1905 में वैज्ञानिक अन्वेषण को अधिक बढ़ावा देने और क्षेत्रीय अध्ययन में संलग्नता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किया गया था। उन्हें 4 अन्य खोजकर्ताओं के साथ जोड़ा गया था जो टाइटैनिक के मलबे को देखने के लिए जा रहे थे, जब उनकी गोताखोरी खोज समुद्र में उत्तरी अटलांटिक की सतह से लगभग 2.5 मील नीचे एक घातक डुबकी में बदल गई। बताया गया है कि जिस सबमर्सिबल पर वह सवार था, उसका रविवार को अपने मदरशिप से पूरा संपर्क टूट गया था। 5 दिनों तक मैसाचुसेट्स राज्य के आकार के बराबर एक खोज क्षेत्र को कवर करने के बाद यात्रा कंपनी, जिसने मिशन योजना की तैयारी की थी और डुबकी को प्रायोजित किया था, ने बयान जारी कर घोषणा की कि सभी 5 यात्री मर गए थे। जॉर्ज हेमिश लिविंगस्टन हार्डिंग, जो हर जगह hamish harding के नाम से लोकप्रिय हैं, का जन्म वर्ष 1964 में लंदन के हैमरस्मिथ इलाके में हुआ था। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा ग्लूसेस्टर शहर के the Kings school से पूरी की थी। ये स्कूल उन 7 किंग्स स्कूलों में से एक है जो सदी के मठवासी स्कूल की विरासत के तहत स्थापित किए गए थे। ये दक्षिण पश्चिम इंग्लैंड में स्थित एक निजी सह शिक्षा विद्यालय है और हार्डिंग ने हाई स्कूल से स्नातक होने के बाद वह कैम्ब्रिज के पेम्ब्रोक कॉलेज में चले गए, जहां वे अपनी बीए और एमए की डिग्री प्राप्त करने में सक्षम हुए। हामिश ने 2017 में वाइट डेजर्ट के नाम से मशहूर अंटार्कटिक वीआईपी टूरिज्म कंपनी के साथ काम किया, जहां वह अंटार्कटिक तक पहुंचने के लिए बिजनेस जेट का उपयोग करके पहली नियमित सेवा शुरू करने में सक्षम थे। इसे गल्फस्ट्रीम G550 का उपयोग करके पेश किया गया था, जो सेवा के दौरान एक बर्फ रनवे पर उतरेगा, जिसे वोल्फ्सगैंग रनवे कहा जाता है। उन्हें कई बार दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने के लिए भी जाना जाता है और 2016 में उनके साथ अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री बज़ एल्ड्रिन भी थे। 20 June 2023 को उनके सौतेले बेटे द्वारा सोशल मीडिया पर की गई एक पोस्ट में इस बात की पुष्टि की गई कि हार्डिंग के उत्तरी अटलांटिक की सतह के नीचे लापता होने की खबर सही है। उनके सौतेले बेटे ब्रान सजाज ने इस खबर की पुष्टि करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक का सहारा लिया। उन्होंने अपनी पत्नी लिंडा हार्डिंग से शादी की थी, जो दुबई में लोगों की नज़रों से दूर रहती हैं।
Harding के 2 किशोर बच्चे हैं, रोरी जो 18 साल का है और जाइल्स जो 15 साल का है। उनके अन्य 2 सौतेले बच्चे लॉरेन और ब्रायन हैं। हामिश भी एक उत्सुक खोजकर्ता था और अपने आखिरी पोस्ट में उसने उल्लेख किया था कि वह ओशनगेट अभियान में शामिल हो गया था। उन्होंने उल्लेख किया कि वह उनके RMS Titanic mission के लिए titan नामक ओशनगेट के स्वामित्व वाले जहाज पर मिशन विशेषज्ञों में से एक के रूप में शामिल हुए थे। यह उल्लेख किया गया है कि वर्ष 2023 में hamish harding की कुल संपत्ति 1 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक है। इससे उन्हें 1912 की डूबने वाली त्रासदी से टाइटैनिक के मलबे को देखने के मिशन के लिए उत्तरी अटलांटिक में गोता लगाने के दुर्लभ अवसर के लिए 250,000 अमेरिकी डॉलर की भारी फीस का भुगतान करने के लिए 4 अन्य सदस्यों के साथ टीम बनाने की अनुमति मिली। जैसा कि उल्लेख किया गया है, हार्डिंग titan पर सवार थे, सबमर्सिबल जिसका स्वामित्व ओशनगेट एक्सपीडिशन के पास था, जब वह 1912 में एक हिमखंड से टकराने के कारण जहाज के डूबने के बाद टाइटैनिक के मलबे को देखने के लिए अपनी यात्रा पर थे। हामिश ने सोशल मीडिया पर अपने आखिरी पोस्ट में लिखा था कि लगभग 40 वर्षों में न्यूफाउंडलैंड की सबसे खराब सर्दियों के कारण RMS Titanic mission, जिसमें वह एक मिशन विशेषज्ञ होगा, 2023 में टाइटैनिक के लिए पहला और आखिरी मानवयुक्त मिशन होगा। वह संडे 18 जून 2023 को सेंट जॉन्स कनाडा से एक नाव पर यात्रा पर निकले। इसके बाद वह टाइटैनिक जहाज के मलबे तक पहुंचने के लिए जहाज titan पर सवार हो गए, जो न्यूफाउंडलैंड के दक्षिण पूर्व में सतह के स्तर से लगभग 12,500 फीट नीचे अटलांटिक महासागर में स्थित है। बाद में ये बताया गया कि पनडुब्बी 1 घंटे और 45 मिनट के गोता लगाने के बाद लापता हो गई थी। विभिन्न स्रोतों में ये भी उल्लेख किया गया है कि उत्सुक खोजकर्ता ने अपने कई अभियानों के लिए 3 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाए हैं। इनमें से एक रिकॉर्ड अंतरिक्ष में बिताए गए समय का है और बाकी 2 समुद्र में गहरी गोता लगाने का है। उनकी खोज का पहला रिकॉर्ड वर्ष 2019 में था, जब उन्होंने 3 अन्य लोगों के साथ एक विमान द्वारा दोनों ध्रुवों के माध्यम से सबसे तेज जलयात्रा का रिकॉर्ड बनाया था। वन मोर ऑर्बिट मिशन को पूरा करने में उन्हें 46 घंटे और 40 मिनट लगे। इसके बाद 2021 में हार्डिंग ने भी 2 सदस्यीय पनडुब्बी में मारियाना ट्रेंच के सबसे गहरे बिंदु, जिसे चैलेंजर डीप के रूप में भी जाना जाता है, तक पहुंचने के लिए गोता लगाया और लगभग 36,000 फीट की गहराई तक पहुंचे। वहां वह 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने में सफल रहे, एक चालक दल वाले जहाज द्वारा समुद्र की पूरी गहराई पर सबसे लंबी दूरी तय करने के लिए और दूसरा एक ही समय में चालक दल वाले जहाज द्वारा समुद्र की पूरी गहराई पर सबसे लंबी दूरी तय करने के लिए। 09 11 जुलाई 2019 को अपोलो 11 मून लैंडिंग की वर्षगांठ मनाने के लिए हार्डिंग ने टेरी विट्स के साथ मिलकर 46 घंटे और 40 मिनट की समय अवधि में उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों के माध्यम से ग्रह पृथ्वी की सबसे तेज परिक्रमा पूरी की। मारियाना ट्रेंच में अपने सबसे गहरे गोता लगाने के दौरान उन्होंने 5 मार्च 2021 को विक्टर वेस्कोवो के साथ मिलकर अन्य विश्व रिकॉर्ड स्थापित किए थे। उन्होंने भारत सरकार की भारतीय उपमहाद्वीप परियोजना और नामीबिया में चीता संरक्षण कोष में चीता के पुनरुत्पादन के हिस्से के रूप में नामीबिया से भारत तक एक चीतों को ले जाने के लिए एक अनुकूलित जेट बोइंग 747-400 की भी आपूर्ति की थी।
ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि जो यात्री ओशनगेट पनडुब्बी titan पर मौजूद थे, उन सभी को 250,000 अमेरिकी डॉलर की राशि का भुगतान करना आवश्यक था। इसमें एक पाकिस्तानी अरबपति shahzada dawood और उनके बेटे sulemandawood, एक प्रसिद्ध फ्रांसीसी गोताखोर पॉल हेनरी नार्जियोलेट और स्टॉकटन रश शामिल थे, जो ओशनगेट के संस्थापक और सीईओ थे। ये भी बताया गया है कि पनडुब्बी 12,000 फीट से अधिक की दूरी तक गोता लगाने में सक्षम थी, लेकिन यह दुर्भाग्यपूर्ण घटना उत्तरी अटलांटिक महासागर की सतह से लगभग 2.5 मील नीचे हुई। कुछ ऐसा है दोस्तों hamish harding के जीवन कहानी। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। हम लोग दूसरी वीडियो में मिलेंगे। बाय।